नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आप सबके भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की क्लास चल रही थी, इसकी एक क्लास पहले आ चुकी है। इसमें हम क्या करें एनसीईआरटी और एससीईआरटी के बुक के जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं, उन सारी चीज़ों को डिस्कस कर रहे हैं। उससे जुड़े स्टैटिक gk के पॉइंट को, अगर करंट में कोई चीज़ चर्चा में है तो उससे जुड़े स्टैटिक gk के पॉइंट को डिस्कस कर रहे हैं। तो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर आपके एग्जाम में मॉडर्न हिस्ट्री से क्वेश्चन आता है तो क्लास आप सबके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। ये सारी चीज़ें हम इससे पहले पढ़ चुके हैं, अगर आपने वो वाली क्लास को नहीं देखा तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिएगा, ओके। क्योंकि जो छोटे-छोटे पॉइंट होते हैं ना, ये आप सबके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होते हैं। अगर आप बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी के लिए, एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं, आर ओ आर ओ की, पुलिस की, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो क्लास आप सबके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। तो चलिए अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं एक मोटिवेशनल कोट के साथ। ना पूछ मेरी मंजिल कहाँ है, अभी तो सफ़र का इरादा है, ना हारूंगी हौसला कुछ भी हो जाए, किसी और से नहीं खुद से किया क्या वादा है। देखिए इस टाइम पे क्या हो रहा है, जो भी टाइम बचे आपके एग्जाम के लिए उसको बहुत अच्छे से यूटिलाइज करिए और मेहनत करिए। इसके अलावा आपके पुलिस और आर ओ एग्जाम के लिए आप सबको पता है धरना चल रहा है, एग्जाम री कराने की बात चल रही है। जहाँ तक है कि आपका एग्जाम री एग्जाम होगा तो इसलिए उस सब की भी तैयारी करिए और ट्वीट वगैरह भी करते रहिए। तो चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। हमने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना से जुड़े सारे पॉइंट को डिस्कस कर चुके थे, अब हम उसके आगे के बारे में डिस्कस करेंगे। जब 1905 में क्या हुआ था, बंगाल विभाजन हुआ था। अब बंगाल विभाजन के विरोध में हमने स्वदेशी आंदोलन और बहिष्कार प्रस्ताव को प्रारंभ किया था। बंगाल विभाजन की घोषणा 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन की घोषणा की गई थी और 16 अक्टूबर 1905 को क्या हुआ था, आपका बंगाल विभाजन प्रभावी हो गया था। बंगाल विभाजन का कारण ईस्ट इंडिया कंपनी ने कहा था कि बंगाल बहुत बड़ा है, इसलिए यहाँ पे हमें क्या हो रही है, प्रशासनिक असुविधा हो रही है, इसलिए हम बंगाल का विभाजन करना चाहते हैं। जबकि वास्तविक कारण क्या था कि हिंदू मुस्लिम एकता को नष्ट करना चाहते थे। 16 अक्टूबर को बंगाल विभाजन प्रभावी हो गया, इसलिए हमने 16 अक्टूबर को क्या मनाया था, एकता दिवस मनाया था। एक दूसरे को रक्षाबंधन बांधा था, रक्षा सूत्र बांधा था, एकता दिवस मनाया था, शोक दिवस भी हमने 16 अक्टूबर को मनाया था। अब बंगाल विभाजन के विरोध में स्वदेशी आंदोलन और बहिष्कार प्रस्ताव चालू हुआ और इसमें क्या हुआ कि ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के बाद किया गया। स्वदेशी आंदोलन के तहत क्या कर रहे थे, हम भारत की चीजों का प्रयोग कर रहे थे और विदेश की बनी हुई चीजों का क्या कर रहे थे, बहुत व्यापक रूप से बहिष्कार कर रहे थे। इसके बाद क्या होता है, 1906 में, 1906 में ढाका के नवाब सलीमुल्लाह खान ने मुस्लिम लीग की स्थापना की। तो 1906 में किसकी स्थापना होती है, मुस्लिम लीग की। मुस्लिम लीग के पहले अध्यक्ष कौन बनते हैं, वकार उल मुल्क। वकार उल मुल्क आपके मुस्लिम लीग के पहले अध्यक्ष बनते हैं। इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा।
मुस्लिम लीग की स्थापना कौन करता है? तो ढाका में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना करते हैं, मुस्लिम लीग की स्थापना करते हैं ढाका के नवाब थे सलीमुल्लाह खान। अध्यक्ष कौन बनेंगे? तो अध्यक्ष आपके बनते हैं वकार उल मुल्क। अब बंगाल विभाजन का लीग ने समर्थन किया था। ये छोटे छोटे पॉइंट क्या करता है आपके एग्ज़ाम में कई बार कथन कारण में ये दे देता है। जैसे मुस्लिम लीग ने क्या किया था? बंगाल विभाजन का समर्थन किया था। और मुस्लिम लीग ने मांग की मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचक व्यवस्था की जाए। मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल की मांग किसने की थी? मुस्लिम लीग ने की थी। कब की थी? 1906 में। 1909 का जो एक्ट आता है 1909 के एक्ट में मुस्लिमों को पृथक निर्वाचक मंडल की मांग प्रदान की गई थी। 1909 में जो आपको मार्ले मिंटो एक्ट आता है, मार्ले मिंटो एक्ट में पहली बार मुस्लिमों को पृथक निर्वाचक मंडल प्रदान किया गया था। मुस्लिमों को पृथक निर्वाचक मंडल को कांग्रेस ने स्वीकार नहीं किया था। कांग्रेस कब स्वीकार करती? 1916 के जब लखनऊ समझौता होता है। 1916 के लखनऊ समझौते ने कांग्रेस ने मुस्लिमों को पृथक निर्वाचक मंडल को स्वीकार कर लिया था। अब ये देखिए कार्यक्रम को समझिएगा, ये छोटे छोटे पॉइंट होते हैं। कई बार हम पूरी मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ लेते हैं, लेकिन अगर आपने जैसे बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा का एनालिसिस किया होगा, ऐसे छोटे छोटे पॉइंट होते हैं जो डायरेक्ट एनसीईआरटी बुक से उठा के दे देते हैं। फिर हमें लगता है कि ऐसे क्वेश्चन कहाँ से आए, तो समझिएगा एक बार। 1906 में क्या हुआ, मुस्लिम लीग की स्थापना हुई, ठीक है। अब मुस्लिम लीग ने क्या कहा कि भाई हमें पृथक निर्वाचक मंडल प्रदान किया जाए। 1909 के मार्ले मिंटो एक्ट में मुस्लिमों को पहली बार पृथक निर्वाचक मंडल मिला। अब मुस्लिमों को पृथक निर्वाचक मंडल तो मिल गया, लेकिन कांग्रेस ने नहीं स्वीकार किया। कांग्रेस ने कब 1916 में जब लखनऊ समझौता होता है, जिसकी अध्यक्षता करते हैं अंबिका चरण मजूमदार, 1916 के लखनऊ समझौते में कांग्रेस ने भी मुस्लिम लीग के पृथक निर्वाचक मंडल को स्वीकार कर लिया था। अब 1909 में कौन सा एक्ट आता है? तो 1909 में आपका मार्ले मिंटो एक्ट आता है, जिसके माध्यम से क्या होता है, मुस्लिमों को पृथक निर्वाचक मंडल प्रदान किया जाता है। इसी बीच क्या होता है 1907 में कांग्रेस का विभाजन हो जाता है। 1905 में बंगाल विभाजन के विरोध में हमने क्या किया था, दो आंदोलन स्टार्ट किए थे, एक तो बहिष्कार प्रस्ताव, एक तो स्वदेशी आंदोलन। स्वदेशी आंदोलन और बहिष्कार प्रस्ताव को चलाने के तरीकों को लेकर कांग्रेस में क्या होगा, मतभेद हो गया। कांग्रेस के कुछ नेता चाह रहे थे कि हम बहिष्कार प्रस्ताव स्वदेशी आंदोलन को सिर्फ बंगाल में चलाएँ। वो कह रहे थे बंगाल विभाजन के विरोध करें तो सिर्फ बंगाल में चलाएँ, लेकिन कुछ नेता क्या कह रहे थे कि हम इसको पूरे भारत में चलाएँगे, इसको लेकर विरोध होगा। तो जैसे आपके गरम दल के नेता थे लाल बाल पाल, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल, बाल गंगाधर तिलक, अरविंद घोष, ये सब क्या कर रहे थे, कांग्रेस के जो आंदोलन को पूरे देश में चलाना चाहते हैं। जबकि हमारे नरम दल के नेता जैसे दीनशाह वाचा थे, मदन मोहन मालवीय थे, दादा भाई नौरोजी थे, ये सब क्या कह रहे थे कि हम सिर्फ बंगाल में चलाएँगे। तो 1907 के सूरत अधिवेशन में कांग्रेस दो दलों में बढ़ जाती, गरम दल और नरम दल। तो कांग्रेस का विभाजन कब होता है, 1907 के सूरत अधिवेशन में कांग्रेस दो दलों में, गरम दल और नरम दल में बढ़ जाती है।
इसके बाद क्या होता है, फिर इनकी एकता कब होती है? 1916 के लखनऊ समझौता में। 1916 के लखनऊ समझौता में दो काम होते हैं। पहला काम क्या होता है, कांग्रेस के दोनों दल, गरम दल और नरम दल के मिलन हो जाता है। इसके अलावा कांग्रेस और मुस्लिम लीग के मध्य भी समझौता होता है। 1916 के लखनऊ समझौते की अध्यक्षता किसने की थी? अंबिका चरण मजूमदार ने। 1916 के लखनऊ समझौता में ही बिहार से कौन आए थे? राजकुमार शुक्ल आए थे। इन्होंने क्या किया था? महात्मा गांधी को आमंत्रित किया था कि आप बिहार आइए, वहाँ पे एक तिनखटिया प्रथा है, इसका विरोध करना, जिसके कारण किसान बहुत परेशान है। तो राजकुमार शुक्ल महात्मा गांधी से पहली बार कब मिले थे? 1916 के लखनऊ समझौता में। कोई पॉइंट नहीं समझ में कमेंट सेक्शन द्वारा पूछ लीजिएगा। देखिए, यहाँ पे मैं आपको पूरी थ्योरी नहीं पढ़ा रही, सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर रहे हैं। अब ये समझ लीजिए, आपसे सिक्स से ट्वेल्थ तक की एनसीईआरटी में जितने भी मॉडर्न हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, उन सारे टॉपिक को मैं तीन से चार क्लास में कंप्लीट करा दूंगी। तो आपको पूरे एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगी, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। इस पीडीएफ को आप दो से तीन बार जरूर पढ़ लीजिएगा। ऐसे मैंने आपको ज्योग्राफी की पीडीएफ दे दी है, बहुत जल्द आपको ईवीएस की मिल जाएगी, पॉलिटी की पीडीएफ भी आपको दी जा चुकी है, उन सारे पॉइंट को जरूर पढ़ लीजिएगा। ओके, चलिए आगे देखते हैं। इसी बीच क्या होता है, लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय आर्य समाज के भी एक सक्रिय सदस्य थे, इस बात को ध्यान रखिएगा। देखिए, लाला लाजपत राय ने कांग्रेस की स्थापना में कौन सा सिद्धांत दिया था? लाला लाजपत राय ने कांग्रेस की स्थापना के लिए तड़ित चालक का सिद्धांत दिया था। इन्होंने कहा था कि तड़ित चालक का सिद्धांत किसने दिया था? लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय कौन से दल के नेता थे? गरम दल के नेता थे। लाला लाजपत राय साइमन कमीशन का विरोध कर रहे थे, साइमन गो बैक के नारे लगा रहे थे। उसी टाइम पर उनके ऊपर क्या हो गया था? लाठी चार्ज हो गया, जिसमें ये क्या हुए थे? घायल हो गए थे। और लाला लाजपत राय आर्य समाज के भी सक्रिय सदस्य थे। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? आर्य समाज की स्थापना की थी स्वामी दयानंद सरस्वती ने। स्वामी दयानंद सरस्वती ने क्या किया था? आर्य समाज की स्थापना की थी। अच्छा, वैदिक काल में आर्य का तात्पर्य क्या होता है? वैदिक काल में आर्य का तात्पर्य होता है श्रेष्ठ। आर्यों ने किसको पराजित किया था? आर्यों ने भारत के मूल निवासी द्रविड़ों को पराजित किया था। क्लियर, ध्यान रखिएगा। अच्छा, ये बताइए हमारे यहाँ पे वेद कितने होते हैं? हमारे यहाँ पे चार वेद हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। इसके अलावा अभी हमारे यहाँ पे क्या हुआ है? जी ट्वेंटी हुआ है। जी ट्वेंटी की अध्यक्षता किसने की है? जी ट्वेंटी की अध्यक्षता की इंडिया ने। जी ट्वेंटी की एक हमने लाइन लिखी थी, Vasudhaiva Kutumbakam, one earth one family one future. Vasudhaiva Kutumbakam हमारे किस उपनिषद में लिखा है? महोपनिषद। महोपनिषद में क्या लिखा है? वसुधैव कुटुंबकम का उल्लेख किया गया है। भारत का जो राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? सत्यमेव जयते आपके मुंडकोपनिषद से लिया गया है। मुंडकोपनिषद में यज्ञ को टूटी हुई नौका कहा गया है। तो कई बार क्वेश्चन पूछता है यज्ञ को टूटी नौका कहाँ पे क्या गया है? मुंडकोपनिषद में।
इसके अलावा जवालो उपनिषद में, जवालो उपनिषद में चार आश्रमों का उल्लेख किया गया है। ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन मल्टीपल टाइम एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। चलिए आगे देख लेते हैं। अब क्या रहा होता था, जन राष्ट्रवाद का उदय हो रहा था। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को हमने तीन चरणों में डिवाइड किया। पहला हमारा अठारह से लेकर 1905 तक चरण, इसे कांग्रेस का उदारवादी चरण के नाम से जानते हैं। इसके बाद क्या होता है आपका 1905 से लेकर 1919 का चरण। 1905 से 1919 के चरण को हम गरम दल के नाम से जानते हैं या फिर उग्रवादी चरण के नाम से। इसके बाद क्या होता है आपका 1919 से लेकर उन्नीस इस चरण को हम क्या बोलते हैं, गांधीवादी युग के नाम से जानते हैं। अब इस टाइम पे क्या हो जाएगा, गांधी जी बहुत ही सेंटर पे होंगे, गांधी जी की बातों पे बहुत ज़्यादा लोग ध्यान देंगे, बहुत ज़्यादा जन आंदोलन होंगे। तो इन जन राष्ट्रवाद का उदय कैसे हो रहा था, तो 1919 तो सबसे पहले महात्मा गांधी से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। देखिए, महात्मा गांधी से जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट की एक क्लास मैंने अलग से ली है, उस क्लास को जरूर देख लीजिएगा। 9 जनवरी 1915 को, 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी भारत आते हैं। भारत आते हैं इसलिए 9 जनवरी को हम प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में भी मनाते हैं। इसके बाद 1916 में क्या करते हैं, एक आश्रम की स्थापना करते हैं। इसके बाद 1916 में यही आश्रम कहाँ पे फिर साबरमती आश्रम की स्थापना कर देते हैं। 1917 में, 1917 में बिहार में जाके क्या करते हैं, चंपारण सत्याग्रह। चंपारण सत्याग्रह में किसका विरोध कर रहे थे, तीन कटिया प्रथा का। तीन कटिया प्रथा में जबरदस्ती किसकी खेती करवाते थे, नील की खेती करवाते थे। नील की खेती कितने भूभाग पर कराई जाती थी, तीन बटा बीस भूभाग पर नील की खेती कराई जाती थी। जबरदस्ती नील की खेती कराने वाली प्रथा को हम क्या बोलते थे, तीन कटिया प्रथा। तो 1917 में चंपारण सत्याग्रह होता है जिसमें महात्मा गांधी ने तीन कटिया प्रथा का विरोध किया था। महात्मा गांधी ने भारत में पहली बार सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ पे किया था, चंपारण सत्याग्रह में किया था। और महात्मा गांधी ने सत्याग्रह का पहली बार प्रयोग कहाँ पे किया था, दक्षिण अफ्रीका में किया था। इसके बाद 1918, 1918 में क्या होता है, 1918 में खेड़ा अमीर सत्याग्रह होता है। 1918 में क्या करते हैं, खेड़ा में। खेड़ा के बाद 1918 में और क्या करते हैं, अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन, ये आपके 1918 में होते हैं। इसी बीच 1920 में क्या हो जाता है, 1919 में आपका रॉलेट एक्ट आता है। सर सिडनी रॉलेट के अध्यक्षता में आपका रॉलेट एक्ट आता है। रॉलेट एक्ट को बिना अपील, बिना दलील, बिना वकील का कानून भी कहा गया था। रॉलेट एक्ट में कहा गया था अगर आपको किसी व्यक्ति के ऊपर संदेह है तो उसको अनिश्चित टाइम तक बिना गिरफ्तार किए गिरफ्तार करके रखा जा सकता है और उसके खिलाफ कोई भी मुकदमा नहीं चला सकते, उसके खिलाफ कोई भी वकील नहीं कर सकते। अब इस रॉलेट एक्ट का विरोध हो रहा था। रॉलेट एक्ट के तहत पंजाब के दो स्थानीय नेता थे, एक तो डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल को गिरफ़्तार कर लिया गया था। इसी गिरफ्तारी का विरोध करने के लिए जलियांवाला बाग में भीड़ एकत्र हुई थी। और जलियांवाला बाग में जो भीड़ एकत्र हुई थी, हंसराज नामक व्यक्ति ने क्या कर दिया था, इसकी सूचना दे दी थी और जनरल डायर ने इस निहत्थी भीड़ पर गोलियाँ चलवा दी थी। इसमें 400 से ज़्यादा लोग मारे गए थे और 1000 से अधिक व्यक्ति घायल हो गए थे। ये आपका सरकारी आंकड़ा के अनुसार है, जबकि वास्तविक रूप से इससे ज़्यादा व्यक्तियों का मृत्यु तो बहुत ज़्यादा लोग घायल हुए थे। इस भीषण हत्याकांड को हम क्या बोलते हैं, जलियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से जानते हैं। अब जलियांवाला बाग हत्याकांड से क्या हो गया था, बहुत सारे लोगों ने, जैसे रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि त्यागी थी, शंकर नायर ने वायसराय की कार्यकारिणी परिषद से इस्तीफा दे दिया था। इसलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। अब कह रहे जन राष्ट्रवाद का उदय हो रहा है। अब इस टाइम पे क्या हो रहा था, औद्योगिक मजदूरों ने भी आंदोलन में योगदान दिया, व्यापारिक समूह भी कांग्रेस को समर्थन देने लगा था। जैसे अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह में देखिए एक तो आपके शिक्षित वर्ग ने भाग नहीं लिया था, शिक्षित वर्ग ने भाग नहीं लिया था, दूसरा जमींदार वर्ग ने भी कोई खास भाग नहीं लिया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में एक तो आपके सैन्य वर्ग ने भाग लेते हैं, सैन्य वर्ग के साथ साथ क्या होता है आपका कृषि बल, इन कृषि इन दो क्षेत्रों से जुड़े हुए लोगों ने भी भाग लिया था। लेकिन इसमें अब जब जन राष्ट्रवाद को दूर है, आपको शिक्षित वर्ग भी भाग ले रहा है, औद्योगिक मजदूर भी भाग ले रहे हैं, तो इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, जन राष्ट्रवाद का उदय। अब धीरे धीरे क्या हो रहा था, सारे लोग अंग्रेजों की नीतियों से बहुत ज़्यादा त्रस्त हो चुके थे, बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके थे। तो अब सब क्या कर रहे थे, अंग्रेजों के विरोध में स्वर उत्पन्न हो रहे थे। अब इसी बीच में क्या होता है, पहले विश्व युद्ध हो जाता है। पहले विश्व युद्ध में क्या होता है, भारत की आर्थिक और राजनीतिक स्थिति बदल जाती है। अब ब्रिटिश भारत की सरकार के रक्षा व्यय में भारी इजाफा हुआ। इस खर्च को निकालने के लिए सरकार ने निजी आय और व्यावसायिक मुनाफे पर कर बढ़ा दिया। सैनिक व्यय में इजाफे और युद्ध पूर्ति की वजह से जरूरी कीमतों में भारी उछाल आ गया। अब देखो मैंने आपको बताया कि जैसे ब्रिटिश पहला विश्व युद्ध हुआ, पहले विश्व युद्ध में सरकार का तो बहुत खर्चा हुआ ब्रिटिश भारत का। अब वो खर्चा लेंगे कहाँ से, तो उन्होंने क्या कर दिया, टैक्सों की वृद्धि कर दी। इसके अलावा बहुत सारी जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं उनकी वस्तुओं के दाम बहुत चीज़ें बढ़ गए। तो इन सारी चीज़ों का बोझ किसके ऊपर पड़ रहा था, इन सारी चीज़ों का बोझ पड़ रहा था भारतीय जनता के ऊपर। भारतीय जनता वैसे भी ब्रिटिश सरकार की नीतियों से बहुत ज़्यादा असंतुष्ट थी। अब इन्होंने टैक्स जबरन लगा रहे थे, इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें, तो अब ये विरोध क्या हो रहा है तो बहुत ज़्यादा तीव्र होता है। अच्छा बताइएगा, प्रथम विश्व युद्ध में महात्मा गांधी ने क्या किया था, ब्रिटिशर्स का साथ दिया था, इसलिए प्रसन्न होकर इन्होंने कौन सी उपाधि दी थी, इन्होंने इनको केसर ए हिंद की उपाधि दी थी।
और प्रथम विश्व युद्ध में महात्मा गांधी ने बहुत सारे भारतीयों को सेना में भर्ती कराया था, इसलिए इन्हें भर्ती कराने वाला सार्जेंट भी कहा जाता है। इस उपाधि को महात्मा गांधी कब त्यागते हैं? असहयोग आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी अपनी केसर हिंद की उपाधि को त्यागते हैं। महात्मा गांधी के पांचवें पुत्र किसको कहते हैं? जमुनालाल बजाज। जमुनालाल बजाज इनके पुत्र नहीं थे, लेकिन बहुत ही इनका सम्मान करते थे, इसलिए उनको एक उपाधि दी गई है। महात्मा गांधी के पांचवें पुत्र के नाम से जाने जाते कौन? जमुनालाल बजाज। महात्मा गांधी के कितने? चार पुत्र थे। महात्मा गांधी की पत्नी का क्या नाम था? कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिएगा, क्योंकि अभी उनका क्या हुआ है, हमने पुण्यतिथि मनाई गई थी, इसलिए आपको उसका पता होना चाहिए। अब चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद क्या हुआ कि अब भाई भारत में क्या हो रहा था, आयात में भी कमी आ रही थी। भारतीय उद्योगों को विस्तार, भारतीय व्यावसायिक समूह के लिए अधिक अवसरों की मांग करने लगे। और युद्ध ने अंग्रेज़ों को अपनी सेना बढ़ाने के लिए भी क्या कर दिया, विवश। प्रथम विश्व युद्ध के बाद अंग्रेज़ों को लगा कि हमें अपनी सेना क्या करनी चाहिए और बढ़ानी चाहिए। अब इसमें क्या हुआ, ज़बरदस्ती सिपाहियों की भर्ती करने लगे। ये सारी चीज़ें क्या हो रही थी, लोगों के मन में असंतुष्टता की भावना और ला रही थी। इसके खातिर क्या हुआ, ज़बरदस्ती सिपाहियों की भर्ती का दबाव डालने जाने लगा। बहुत सारे सिपाहियों को दूसरे देशों में युद्ध के मोर्चे पर भेज दिया। अब उस टाइम पे हमारे भारत में एक प्रकार की रूढ़िवादता थी कि हम समुद्र में पैर नहीं रखते थे। हमारे मन की विचारधारा थी कि समुद्र हमारा देवता होता है, जल देवता होता है, तो जल के ऊपर हम पैर नहीं रख सकते। जब मैंने आपको बताया था कि अठारह सौ छप्पन का सेना भर्ती एक्ट आया था, अठारह सौ छप्पन का सेना भर्ती एक्ट में कहा गया था किसी भी सैनिक को क्या कर सकते हैं, हम जबरन समुद्र पार भेज सकते हैं। और उस टाइम पे भारतीयों का मेंटालिटी थी कि नहीं, हम समुद्र हमारा जल देवता है तो उसके ऊपर हम पैर नहीं रख सकते। अब बहुत सारे लोगों को कहीं बर्मा भेज रहे थे युद्ध में, ज़बरदस्ती भेज रहे थे, इन सब चीज़ों से भी लोगों के मन में विद्रोह हो रहा था। इसके साथ साथ क्या हो रहा था 1917 में रूस की क्रांति हुई। अब रूस की क्रांतियों से क्या हुआ, बहुत बड़े पैमाने पे एक विचारधारा का जन्म हुआ कि नई नई राष्ट्रवादियों की नई प्रेरणा मिली कि रूस की क्रांति क्यों हुई। जैसे होता है ना कि एक अगर किसी ने किसी काम को शुरू कर दिया तो दस लोग और करने लगते। जब 1917 में रूस की क्रांति हुई तो उससे भारतीयों के राष्ट्रवादियों की प्रेरणा को नया बल मिला। इस रूस की क्रांति को हम एक और नाम से जानते हैं, कमेंट सेक्शन में आंसर लीजिएगा। इसके अलावा 14 जुलाई को क्या करते हैं, 14 जुलाई को बास्टिल परेड होती है। कहाँ पे होती है? फ्रांस की परेड को हम क्या बोलते हैं, बास्टिल परेड। अभी क्या हुआ था, 14 जुलाई 2023 को जिस दिन हमने चंद्रयान थ्री को लॉन्च किया था, उस टाइम पे आपको याद होगा नरेंद्र मोदी जी लाइव आए थे स्क्रीन पे, क्योंकि उस दिन ये कहाँ पे थे, फ्रांस में थे। फ्रांस में क्या हुआ था, बास्टिल परेड में शामिल होने गए थे। और अभी इस बार के चीफ, हमारे यहाँ पे जो चीफ गेस्ट आए थे गणतंत्र दिवस के, कौन थे? फ्रांस के सैमुअल मैक्रो थे, इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चौदह जुलाई को हम फ्रांस के लिए फ्रांस की बास्टिल परेड होती है। चौदह जुलाई को ही हमने अपना कौन सा चंद्रयान थ्री को लॉन्च किया था। चंद्रयान थ्री पहुंचा कब है? चंद्रयान थ्री तेईस अगस्त को पहुंचा है।
चंद्रयान थ्री जिस जगह पर साउथ पोल पर लैंड करने वाला इंडिया पहला देश बन गया है। चंद्रयान थ्री जिस जगह पर लैंड किया उसे हम क्या बोलेंगे? शिव शक्ति पॉइंट। और चंद्रयान टू के अवशेष हमें जहाँ पे मिलेंगे उस पॉइंट को हमने क्या बोला है? तिरंगा पॉइंट। तेईस अगस्त को कौन सा दिवस मनाते हैं? तेईस अगस्त को हम राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाते हैं। अच्छा बताइए, चंद्रयान थ्री को लॉन्च किसने किया? इसरो ने। इसरो की स्थापना कब की थी? पंद्रह अगस्त 1969 को इसरो की स्थापना की थी। इसरो के हेड कौन है? इसरो के हेड है आपके एस सोमनाथ जी। डीआरडीओ को भी बताइए। अच्छा डीआरडीओ के हेड कौन है? डीआरडीओ के हेड है आपके समीर कामत जी। डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? एक जनवरी 1958 को क्या हुआ था? डीआरडीओ की स्थापना हुई थी। ये सारी चीजें भी आपको याद होनी चाहिए। इस क्लास में मैं आपको सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट प्रीवियस ईयर का एनालिसिस करके सारे क्वेश्चन के आंसर दूंगे। बस इस क्लास में जितने पॉइंट आपको बताए जा रहे हैं उन सारे पॉइंट को याद कर लीजिएगा। जब ये सीरीज कंप्लीट होगी तो आप देखिएगा आप इन सारे जीएस के क्वेश्चन आसानी से कर पाएंगे। देखो जीएस आप सबके लिए बहुत ब्रॉड सब्जेक्ट होता है, लेकिन जीएस को जब तक आप प्रीवियस पेपर का एनालिसिस करके वो करंट में क्या चीज़ें चल रही हैं उनको अगर एक साथ मिला के नहीं पढ़ेंगे तब तक जीएस को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। महात्मा गांधी का आगमन कब हुआ था? महात्मा गांधी छियालीस की उम्र 1915 में दक्षिण अफ्रीका से भारत पर लौटे थे। वहां पर नस्ल भेदी पाबंदियों के खिलाफ अहिंसक आंदोलन चला रहे थे। इसके साथ साथ क्या हो रहा था, महात्मा गांधी इसके बहुत लोग संस्थापक कर रहे थे। देखो नटाल कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पंचानवे में की थी। किसने की थी? महात्मा गांधी ने। तो कई बार इनके पूछता है, जैसे फिनिक्स आश्रम की स्थापना कब की थी, नटाल कांग्रेस की स्थापना कब की थी, टॉलस्टॉय की स्थापना, ये सब किसने की? महात्मा गांधी ने की थी। तो अठारह सौ पंचानवे में क्या किया था? नटाल कांग्रेस की स्थापना की थी। नटाल कांग्रेस की स्थापना कहाँ पे की थी? दक्षिण अफ्रीका की। और जब महात्मा गांधी 9 जनवरी 1915 को भारत आए थे तो उस टाइम में महात्मा गांधी कितने वर्ष के थे? छियालीस वर्ष की आयु के थे। इसलिए छोटे छोटे पॉइंट आपको पता होना चाहिए। इसके बाद उन्होंने क्या हुआ कि महात्मा गांधी ने अपना राजनीतिक गुरु किसको बनाया था? गोपाल कृष्ण गोखले को। गोपाल कृष्ण गोखले को महात्मा गांधी ने अपना राजनीतिक गुरु बनाया था। फिर गोपाल कृष्ण गोखले ने कहा कि पहले एक बार पूरे भारत का भ्रमण करिए, भारत की समस्याओं को समझिए कि भारत की समस्या क्या है। तो सबसे पहले कहाँ पे गए थे? 1917 में चंपारण सत्याग्रह में। इसके बाद 1918 में आपका खेड़ा सत्याग्रह, तो 1918 में अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन। ये तीनों आंदोलन क्या होते हैं, महात्मा गांधी के लिए बहुत ही सक्सेस रहते हैं, महात्मा गांधी को बहुत ज़्यादा शोहरत प्रदान करवाते हैं। ये देख लीजिएगा महात्मा गांधी की आपकी एज पिक लगी हुई है। क्लियर? आज की क्लास में हमने इतना डिस्कस किया। 1919 में क्या हुआ था, असहयोग आंदोलन क्या हुआ था, ये सारी चीज़ें हम कल की क्लास में डिस्कस करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, दूसरे फ्रेंड के साथ शेयर करिए।